नमस्कार किसान भाईयों कैसे आप लोग उम्मिद करता हूं बहुती बढ़िया होंगे किसान भाईयों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मक्का की सबसे अधिक पैदावार देने वाली और भरत के अंदर सबसे ज़्यादा लगाई जाने वाली तीन उन्नत वेराइटि के बारे मैं आपको पूरी जनकरी दूँगा कि इन वेराइटियों के बवाई करने का सही समय क्या है बीच की मात्रा कितनी लेनी चाहिए और किसान भाई एक एकड़ में इस वेराइटि के कितने बीच लगाने चाहिए घुट्टा कितने समय में तैयर हो जाता है और इसके फसल पकने का समय क्या है फसल पकने का बाद में हमें दाने की पैदावार कितनी प्राप्त होती है किसान भाई हो पूरी बात करेंगे पूरी जनकरी देंगे इस वीडियो का माध्य हमसे तो आप वीडियो को पूरा देखे अंत तक देखें ताकि आपको सही जनकरी प्राप तो होते रहें किसान भाई यों मार्किट के अंदर इतनी वाराइटी आती हैं जिने हम गिन नहीं सकते हैं परन तो कौन सी वाराइटी अच्छी है कौन सी को हमें सेलक्षिन करना चाहिए कौन सी वाराइटी की समय लगा जाएं चाहिए यह पूरी नोलिज हमें मक्का की मक्का की खेती हैं मंगा कीख टर्प्र मातरा में गोबर की खट डली है और मक्का की खेती कैसे करें इसके बारे मैंने वीडियो अपलोड कर रहा चैनल पर दाकर आप पूरी जानकर इसमें देख सकते हैं कि मक्का की बुवाई के समय कौन सी खाट डाल ली हैं कौन सी नहीं डाल ली हैं तो कुसानवाई यह बात कर लेते हैं तीन उन्सील वैराइटी का वाई में तो पहली हमने वैराइटी रखी हैं यह पाईोनीयर कमपणी की है पाईोनीयर Pures in SS01 में सी आरप्भाई बहुती पोपलर वैराइटी के सामय की बात करें कि एक एकड़ में हमें कितने बीच लगाने चाहिए तो आपको एक एकड़ खेत में अपने लगभख 40-42 अरपोदे लगाने चाहिए किसानवाई यह इस वैराइटी के भुट्टा तयार होने की बात करें तो इस वैराइटी का भुट्टा लगभख 70 दिन में तयार हो जाता ह यदि हम इसके फसल पकने के समय की बात करें तो यह वैराइटी लगभख 100-110 दिन में पकर तैयर हो जाती है यदि हम पैदावार की बात करें तो इस वैराइटी का दाना होता हो पकने के बात वह लगभख 30-35 कौंट्र पिर्ट एकल हमें प्राब्त होता है किसानवाई हो आ में एस वाराइटी के भुधाई के समय के बात करें तो आफ इस वाराइटी को जून और जॉलाई के महहने में लगा सकतें यदि हम इसके पकड़े की समय की बात करें तो यह variety लगवए 110 छे 115 दिन में पकड़ तियार हो जाती किसनवाई हो यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह variety हम लगवख 35 कौंटल पिरती एकल की पैदावार देकर जाती किसनवाई हो आप इस variety का selection भी कर सकते हैं किसनवाई आफ हम बात कर लेते हैं अंतिमोर तीसरी variety के बारे में तो यह जो variety के सनवाई हमने रखी है यह बायर किलॉपस्तान्स की है तो डेकाल वह 91-26 के नाम से आती है किसनवाई हो आप इस variety का selection भी कर सकते हैं यदि हम इस variety के लगाने की समय की बात करें तो आप इस variety को मई, जून और 20 जुलाई तक आसानी से लगा सकते हैं यदि की सनवाई हो इस variety के बीजदर की बात करें बवाई के लिए तो यह variety लगभग 115-120 दिन में पकर त्यार होती है यदि में इसकी पैदावार की बात करें तो यह variety हमें लगभग 32-35 कोंटल पिरती एक लगात पातन देकर जाती है किसनवाई हो यदि किसनवाई हो आप इन variety को सही समय से देखवाल करते हैं और समय से खात पानी लगाते हैं तो आप इसकी जो highest पैदावार है लगभग 40 कोंटल पिरती एकर तक ले सकते हैं सनवाई हो यदि किसनवाई आपको किसी अन्य फसर का बारें को जान कर चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं यदि मेरे द्वारा देगे जान कर आपको अच्छा लगी हो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चानल को जरूर सस्क्राइब करें ठैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो